चमकम चमकम में हम जो जो desires हैं हमारे वो हम भगवान के सामने रखते हैं और कहते हैं कि यह सब हमारे पास है भगवान रुद्र की अराधना की वज़े से तो जिसको कहते हैं positivity positive statements बोलना art of manifestation आजकल हमारे यह buzzwords है Art of Manifestation, Universe के साथ आप कुछ मांग लो होती है, Universe आपको दे देगा तो वो जो Art of Manifestation जो English Books में लिखे गए हैं और जो हम लोग आज कल करते हैं वो अल्रेडी हमारे चमकम में दिया हुआ है बट सिर्फ ये प्रॉब्लम थी कि हम लोगों को संस्कृत समझ में नहीं आता और हम लोग मंदिर में पंडित लोग बोलते हैं पंडितों की सुनकर के हमें और कुछ समझ में आता नहीं हमें लगता है कि बस हाँ पंडितों ने कुछ बोल दिया हमने कुछ कर दिया और हम निकल गए वहाँ से लेकिन जब इसके अर्थों को समझते हैं तो वाँ वाँ ऐसा लगता है इतने positive statements मतलब बार बार अपने आपको positive statements बोलना है बार बार और ऐसे बोलना है कि सब कुछ आपका है जो कोई मैं जब रुद्रम चमकम पड़ती थी और जब इसके अर्थ समझ में आने लगे मैं आपसे सच कहती हूँ माइंड ऐसे ऐसे बुलते ना ब्राडन हो गया ब्राड ब्यापक होने लगा अरे ऐसे लगता था सब कुछ मेरा ही है मेरे पास किसी चीज की कमी ही नहीं है everything I have it under my control and under my desire अगर मैंने कोई चीज सोची है तो ये चीज मेरी है पहले से ही है भगवान ने मुझे दिया है मेरी चीज है और मुझे किसी चीज की कमी नहीं है तो ये जो कमी की जो feeling होती है हम लोगों के अंदर अरे हमापस यह नहीं है हमापस वो नहीं हमापस वो नहीं है हम हमेशा रोते रहते हैं और negative चीज़े ही अपने जिवन में करते रहते हैं negative बाते और negative manifestation जो भगवान के भक्त होते हैं वो ऐसे नहीं होते उनके अंदर हमेशा positive thinking होती है और positive manifestation होता है हम भगवान के अंश हैं हमें किसी चीज़ी कमी नहीं होनी जीए होनी ही नहीं जीए लेकिन हम भूल जाते हैं तो वो याद दिलाने के लिए हमारे हाँ यह पुझा पदिती निकाली गई थी ऐसे ऐसे text निकाले गए जिसमें इतने positive statements हैं हाँ यह संस्कृत में लिखे हैं यह अंतर है हम संस्कृत भाषा से कड़ गए हैं अपनी संस्कृति से कड़ गए हैं संस्कृत भाषा नहीं रही तो हमारे संस्कृति नहीं रही संस्कृति खत्म तो हम वो कर नहीं पा रहे हैं लेकिन जब आप चमकम पड़ेंगे अभी आपको समझाओंगे आप समझेंगे मैं क्या कह रही हूँ इतने positive statements हैं इत्मेक्स यू फिल आपको बहुत लगेगा बहुत powerful फिल होगा एक और बात आप लोगों से share करना चाहती हूँ कि पहले अनुवाकों में जब हम पड़ रहे थे तो भगवान के दस्वे अनुवाक में भगवान का एक स्वरूप कहा गया भगवान आप लाल लाल रंके हैं आप हम पर कृपा कीजिए आप धन दौलत देने वाले हैं ऐसे करके भगवान का एक लाल रंका स्वरूप आया था पिछली बार मैंने आप लोगों को पहले दुसरे तिसरे अनुवाक में भगवान के एक पिले रंके स्वरूप को बताया था भगवान के हल्दी वाला स्वरूप जो महराश्टर में पुना में है और उसको हम लोग खंडवार आया नाम से जानते हैं अब मैं आपको एक भगवान का लाल रंका सुरूप बताती हूँ लाल गुलाल या गुलाबी गुलाल डाला हुआ सुरूप ये भी महराश्टर का एक मंदिर है कोलापूर में इसको जोतिवा कहते हैं महराश्टर का ये केदारनात है और ये कोलापूर में रतनागिरी में है रतनागिरी में एक रतनासुर नाम का एक असुर था जिसको वहां की अमबावाई जो है उनसे लड़ाई कर रही थी तो असुर को हराना कठीन हो गया था उस समय पर ब्रह्मा, विश्नु, महेश ये तीनो इकठे हो करके आये थे और रतनासुर को हराया था उस गिरी का नाम उस पहाड का नाम रतनागिरी पड़ा है और वहाँ ये मंदिर है और यहाँ जो शिलिंग की जो स्थापना हुई वो भगवान करिश्न के कुल गुरु गरगाचारिया उन्होंने ये शिलिंग की स्थापना की है तो ऐसी एक प्राचिन हिस्ट्री है यहां की और यहां पर भगवान की जो मुर्ती की पूजा होती है वो केवल गुलाबी सिंदूर से होती है तो आप पुरे मंदिर में कहते हैं जोती बा जोती यानि भगवान का जोती जोतिर में स्वरूप जोति लिंग जैसा और इसमें भगवान के तीनों जो स्वरूप है वो यहां पर प्रतिष्ठित है चलिए तो भगवान को जो हमने रुद्रम में दोर स्वरूप में देखा एक पिले स्वरूप में ए लाबी और लाल एक ही एक ही रंग के फैमिली है ठीक है अब हम लोग चमक प्रश्ण पे चलते हैं चमकम अध्याए एक अनुवाक एक ओ मगना विष्णू सजोशे मावर्ध तुम्वाम्गिरह दुम्नैर्वाजे भिरागतम् वाजस्चा में प्रसवस्चा में प्रसितिस्चा में धीतिस्चा में क्रतुस्चा में स्वस्चा में स्लोकस्चा में श्रावस्चा में सूतिस्चा में जोतिस्चा में सुश्चा में प्रानस चा में, अपानस चा में, व्यानस चा में, असुशस चा में, चित्तम चा में, अधितम चा में, वक्तम चा में, वाकत चा में, मनस चा में, चक्षुश चा में, शोत्रम चा में, दक्षस चा में, बलम चा में, ओजस चा में, सहस चा में, आयुश चा में, जरा चा में, आत्मा चा में तानुस चा में शर्मा चा में वर्मा चा में अंगानी चा में अस्थानी चा में परुंगशी चा में शरीराणी चा में तो जब हम चमक प्रश्ण पढ़ते हैं तो चमक में पहला ही लिखा है ओम अगना विश्णुम कह रहे हैं इस अगनी की रूप में भगवान सूर्य हैं और साक्षात विश्णु वो भी यहां प्रकट हैं यग्य की रूप में जो भी हम यग्य करते हैं बिना विश्णु को दिये वो यग्य समपूर्ण नहीं होता किसी भी यग्य में हमने जो मंसे, क्रिया, वानी से जो भी हम करते हैं वो यग्य की तरह करना चाहिए और नारायन को समर्पित करना चाहिए तो ही वो यग्य सफल होता है एक तो यह फिजिकल यग्य जिसमें आप समीधा डालते हो हमीशा वो डालते हो वो एक यग्य और दूसरा हमारा जीवन ही यग्य है हम खाते हैं पीते हैं अंदर हमारे जठा रगनी चल रही है वो खाना हम ना खाए वो भगवान को भोग लग रहा है हमारे इंद्रिया भगवान के सिवा में लगे तो यग्य है हम सास ले रहे हैं सास लेना ये यग्य बच जाए हर सास में भगवान का हम नाम ले जीवन यग्य में हो जाए तो जीवन जो हम जी रहे हैं हम यग्य की तरह जिए जो कर्म हम करते हैं हम भगवान को समर्पित करें ये गीता में और थे सब्सक्राइब करते हो जो भी तुम तुम करते हो जो तुम दान में देते हो तत कुरुष्वमम मदरपणम वो सारे के सारे तुम मुझे दे दो यह बगवान चलिक निगा है गीता में तो यग्य का अर्थ हुई अर्थ ही है कि हम भगवान विश्णु को दे दे सब पहले चमक में पहला स्टेटमेंट है आप दोनो भगवान शिव और भगवान विष्णू हम से प्रसन्न होईए और ये जो अब हम सुती करने वाले हैं जो भी यग्य करने वाले हैं ये आप दोनों की प्रसन्ता के ले कर रहे हैं आप दोनों आनंदित होईए आप दोनों प्रसन्न होईए हे भगवन और हमें हम पर खृपा कीजिए अपनी शक्ति हमको दीजिए कि हम परनों चाहेंड अब यग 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 बार बार-बार बोल रहे सापके दिमागे बार-बार यह आता होगा वु अगनी जलानी है उसमें हवं करना है सवाह सवाह करना है वो एक प्रकार का यग है लेकिन आप रुद्रम चमकम करके भगवान को समर्पित करते हैं तो वह भी यग है आप भले अगनी ना जलाएं क्योंकि प्रोसेस तो घर में नहीं कर सकते हैं हर बात तो ये पढ़कर के भगवान को केवल दिया जला दीजिए फल फुल खिला दीजिए उनको ओफर कर दीजिए जल ओफर कर दीजिए पंचामरित ओफर कर दीजिए that's it